Hello students and जय हिंद। I welcome you all to Magnet Brains, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां क्लास वन से लेकर class 12 तक सारा जो मटेरियल है, सारा जो स्टडी मटेरियल है, सारा जो नॉलेज वगैरह है आपको exactly free of cost provide कराया जाता है। मतलब ये कि यहाँ पर आपको एक या दो चैप्टर्स फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ने के बाद में बचे हुए कंटेंट के लिए कोई पेड सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं है, कोई फ़ीस पे करने की ज़रूरत नहीं है। Magnet Brains से इंश्योर करता है कि आप लोगों तक हर परिस्थिति में एकदम quality content exclusively free of cost provide कराया जाए और हमेशा कराया जाता रहेगा। ये Magnet Brains का अपना एक कमिटमेंट है, ताकि किसी भी परिस्थितियों में आपकी शिक्षा दीक्षा ना रुके, ये नॉलेज गेन कर कर आप अपने एग्जामिनेशंस में अच्छा परफॉर्म कर सकें, अपने करियर्स में अच्छा परफॉर्म कर सकें, बढ़िया कुछ बन सकें, माता-पिता के लिए अप-, अपने लिए आप बढ़िया लॉरल्स वगैरह लेकर आ सकें, देश की तरक्की में कंट्रीब्यूट कर सकें और एक बेहतर इंसान और एक बेहतर नागरिक बन सकें। तो इसी नोट पर हम लोग अपना आज का सेशन शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं, Magnet Brains जिसने आपके टर्म टू के एग्जामिनेशंस को ध्यान में रखते हुए क्लास फोर से लेकर class 12 तक exclusively free of cost test series चालू करी है। उसी टेस्ट सीरीज़ की सीक्वेंस में हम लोग class 12 की हिस्ट्री और उसका जो आपका सिलेबस है उसके अलग-अलग चैप्टर्स के टेस्ट पेपर्स आप लोगों के सामने लेकर आते हैं, जिसमें हम लोग ये देखते हैं कि उस पर्टिकुलर चैप्टर से कितने तरीके के क्वेश्चंस बन सकते हैं, फिर हम लोग उनको आ, सॉल्व करते हैं, देखते हैं उसमें क्या-क्या चीज़ें की जा सकती हैं, क्या-क्या चीज़ें नहीं की जा सकती हैं, क्या करना चाहिए या फिर क्या नहीं करना चाहिए। तो इसी श्रृंखला को या फिर इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए मैं आज आप लोगों के सामने हाजिर हूँ। हमारा जो टर्म टू का सिलेबस है उसका जो हिस्ट्री class 12 का, उसका जो सेकेंड चैप्टर है Colonialism & the Countryside, उसके case based questions वगैरह को लेके इस पर्टिकुलर चैप्टर में से कितने तरीके के case based questions बन सकते हैं वो हम लोग देखेंगे। Case based questions किस तरह से सॉल्व करने हैं, क्या बेंट ऑफ माइंड होना चाहिए, सारी बातों को हम लोग आज के सेशन में डिस्कस करने वाले हैं। So now without any further ado here we begin. And जैसा कि मैंने बोला, टॉपिक या जो थीम है हमारी Colonialism & the Countryside, that is theme number 10। दूसरे शब्दों में ऐसा बोल सकते हैं कि जो तीसरी किताब है हमारे इतिहास की, उसका जो पहला चैप्टर है कक्षा बारहवीं का वो, और इसमें भी हम लोग आज के सेशन में क्या देख रहे हैं, जो case based questions बन सकते हैं, यानी कि जो पैराग्राफ आपको दिया जाता है वो और उसके बाद में उसके ऊपर जो क्वेश्चन आंसर्स होते हैं उसके बारे में हम लोगों ने बातचीत करनी है। So now without any further ado here we begin. And हमारा पहला क्वेश्चन ये रहा। तो पहला क्वेश्चन जो है वो फिफ्थ रिपोर्ट के ऊपर है। इसमें फिफ्थ रिपोर्ट के ऊपर आपका एक पैराग्राफ बनाया गया है और इसके ऊपर फिर आपको आंसर करना है। चले पढ़ते हैं। Referring to the condition of zamindars and the auction of lands, the fifth report stated. जमींदार्स की जो कंडीशंस थी और जो उनकी ज़मीनों को लगातार ऑक्शन किया जा रहा था उसके बारे में फिफ्थ रिपोर्ट में क्या लिखा गया वो यहाँ पर दिया गया। The revenue was not realized with punctuality and lands to a considerable extent were periodically exposed to sale by auction. जो आपका रेवेन्यू था इसको लगातार पंक्चुअलिटी के साथ में पे नहीं किया जा रहा था और जो फिर पे नहीं कर पा रहे थे उनकी जो ज़मीनें थी पीरियोडिकली उनको ऑक्शन कर कर बेचा जाता था। In the native year 1203 corresponding with 1796-97, the land advertised for sale comprehended a juma or assessment of sikka rupees twenty-eight lakh seventy thousand sixty-one.
To the extent of land actually sold bore a जुम्मा of assessment 14 lakh 18,756 यानी कि 1796-97 में रेवेन्यू को कलेक्ट करने के लिए जितनी जमीन आपने बेची है उस पर अगर आप टैक्स वगैरह जो कलेक्ट करते हैं वो बनता अट्ठाईस लाख सत्तर हजार इकसठ रुपए सिक्का रुपीज में। मगर एक्चुअल में जो असेसमेंट वगैरह, the extent of land actually sold bore a जुम्मा और असेसमेंट ऑफ 14,18,756, मगर एक्चुअल में इस पर जो, जो, जो आपका असेसमेंट बनता है या जो टैक्स बनता है वो बनता है चौदह लाख अठारह हजार seven hundred and fifty six and the amount of purchase money सिक्का रुपीज seventeen lakh ninety thousand four hundred and sixteen और इसको बेचा गया है सत्रह लाख नब्बे हजार चार सौ सोलह में। यानी कि इनका कहना यह है कि जमीन के ऊपर जो टैक्स लगाया गया है वो अट्ठाईस लाख, जो एक्चुअल में बनता था वो था चौदह लाख, और जितने में फिर वो टैक्स वगैरह कलेक्ट करने के लिए जमीन बेच दी वो था सत्रह लाख एंड समथिंग समथिंग। ठीक है जी। In corresponding with 17 in 1204 corresponding with 1797 to 98, यानी कि 1797 98 के साल में अब क्या हुआ, The land advertised was for Sikka rupees twenty-six lakh sixty-six thousand one hundred ninety-one. The quantity sold was for Sikka rupees twenty-two lakh seventy-four thousand and seventy-six and the purchase money Sikka rupees twenty-one lakh forty-seven thousand five hundred eighty. अब उसके बाद का जो आपका अगला साल आया है 1797-98, उसमें भी जमीन का जो असेसमेंट है इतना किया गया है, एक्चुअल में उसका असेसमेंट इतना होना चाहिए था और बिकने के बाद में आपके हाथ में इतना पैसा आ रहा है। तो ये आपको इस तरीके से दो आ, सालों के बारे में आ, आ, बेचने पे क्या कहानी हुई है वो बताया गया। अगला देखते हैं। And the defaulter were some of the oldest families of the countries. अब ये जो जमीनें बेची जा रही हैं जिसपे आपका असेसमेंट इतना है, उसमें से असेसमेंट इतना है, उसमें से एक्चुअल में इतना होना चाहिए था और वो उसमें इतना पैसा आपको मिल रहा है, ये जमीनें जिनकी बेच बेच के आप पैसा इकट्ठा कर रहे हो, ये जमीनों के डिफॉल्टर्स जो थे वो इस देश की सबसे पुरानी जो फैमिलीज वगैरह हैं, जो पुराने वक्त से जो हैं आपके यहाँ पे एरिस्टोक्रेट्स वगैरह रहे हैं, ये उनकी फैमिलीज वगैरह हैं। Such were the rajas of Nudela, Rajshahi, Bishenpur, all districts of Bengal and others. अब ये सारी फैमिलीज में कई सारे आपके राजाज भी आते हैं जो नादिया, राजशाही या बिशनपुर से बिलोंग करते हैं, ये सब जो है बंगाल की डिस्ट्रिक्ट्स वगैरह हैं। And others. The dismemberment of whose estates at the end of each succeeding year threatened them with poverty and ruin. अब इनकी जो प्रॉपर्टी है आप लगातार साल बाय साल साल बाय साल जो आप बेच रहे हो, तो इसके कारण हो ये रहा है कि ये गरीबी की तरफ और बर्बादी की तरफ जा रहे हैं। And in some instances presented difficulties to the revenue officers in their effort to preserve undiminished uh, the amount of public assessment. अब इनको तो आप खैर आपका पॉवर्टी की तरफ ढकेल ही रहे हो, मगर कई इंस्टेंसेस में आप ये भी कर रहे हो कि जो रेवेन्यू ऑफिसर्स हैं उनके लिए भी आप परेशानी परेशानी खड़ी कर रहे हो। In their efforts to preserve undiminished the amount of public assessment, क्योंकि पब्लिक जो असेसमेंट पब्लिक असेसमेंट जो करना है उनको, जो आपकी पब्लिक प्रॉपर्टीज का जो असेसमेंट वगैरह करना है, इन सारे एफर्ट्स में भी जो है दिक्कत आ रही है, क्योंकि अगर आप इनकी जो ये जो पुरानी फैमिलीज जिनकी अथॉरिटी चलती है, जिनका एक सिक्का चलता है वहां पर, अगर आप उनको जो है निकालते चले जाओगे इस तरीके से, तो फिर उससे होगा ये कि जो आपकी पब्लिक ऑफिसर्स हैं जिनको जनता के बीच में काम करना है जाके, उन लोगों के मन में एक सस्पेशन वगैरह आता है, उसके कारण काफी सारी जो है इशूज वगैरह यहाँ पे खराब हो रहे हैं। अब ये आपका एक इस तरीके से पैराग्राफ जो है फिफ्थ रिपोर्ट के ऊपर बना के आपसे आपको दिया गया। अब इसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस है। What was the fifth report about, about what was its significance? तो फिफ्थ रिपोर्ट किसके बारे में थी? फिफ्थ रिपोर्ट बेसिकली जो एडमिनिस्ट्रेशन वगैरह चलाया जा रहा था रेवेन्यू का और सिविल एडमिनिस्ट्रेशन वगैरह जो ईस्ट इंडिया कंपनी बंगाल में चला रही थी उसके बारे में था। और सिग्निफिकेंस क्या है, इससे हमको पता चलता है कि भाई यहां पर किस तरीके से काम हो रहा था। ईस्ट इंडिया कंपनी के ऑफिशियल रिकॉर्ड्स में से एक है, तो उसकी फंक्शनिंग, उसकी वर्किंग के बारे में हमको यहां से एक अंदाजा मिल जाता है। दूसरा क्वेश्चन जो है, what was the condition of zamindars according to the report? तो इसमें आप बता सकते हो कि भाई उनकी जो स्थिति है खराब थी, उनका, उनके जो आपके एस्टेट्स थे उनका डिसमेंबरमेंट हो रहा था सक्सीडिंग ईयर्स में, और इसके कारण वो लोग पावर्टी और रुइन की तरफ जा रहे थे। बस ये दो लाइनें आप जो है जस्ट की तरह थोड़ा बहुत मॉडिफिकेशन से उतार दीजिए, that's it. Write any two points of criticism of regarding this report, write any two points of criticism regarding this report. तो दो बातें आएंगी इसमें। पहला तो ये कि ये जो सारी चीजें बताई गई हैं इससे तो ऐसा लग रहा है कि जमींदारों की बहुत बुरी स्थिति है, मगर हम लोगों ने जब पढ़ा था तो हमें पता चला था कि जमींदारों की स्थिति इतनी खराब भी नहीं थी। जमींदार काफी सारी ट्रिक्स लगा लगा कर अपनी जमीनें खुद खरीद रहे थे और उसके ऊपर से उनका जो कंट्रोल है कभी जा नहीं रहा था। तो एक तो ये कि इसमें एक्सैगरेशन काफी ज्यादा किया गया है, एक तो जमींदारों की जो रिपोर्टिंग की गई है वो पूरी तरह से सच नहीं है, क्योंकि ये जो आपका आपका जो भीतर खाने में जो चीजें चल रही थी पर्दे के पीछे से, इनको आपने कंसिडरेशन में नहीं लिया। दूसरी चीज ये कि इसमें एक्सैगरेशन जो है बहुत ज्यादा देखने के लिए मिलता है। तो ये दो पॉइंट्स वगैरह जो है आप लिखकर इस तरीके से कर सकते हैं। तो ये तीन क्वेश्चंस आपके हो जाएंगे, एक नंबर का ये, एक नंबर का ये और दो नंबर का ये। ज्यादा इसमें करने की जरूरत नहीं है, पैराग्राफ वगैरह पढ़कर आप इसके ऊपर अपना जवाब जो है ढंग से दे सकते हैं। वही आंसर जो है यहां पर लिखे हुए हैं कि फिफ्थ रिपोर्ट जो है administration of East India Company कैसे चल रहा था वो बताती है, और इसका सिग्निफिकेंस यह है कि रूरल बंगाल में क्या क्या हो रहा था, ईस्ट इंडिया कंपनी क्या क्या कर रही थी, वो अपने को यहां से पता चलता है। दूसरा, कंडीशंस ऑफ जमींदार को उन्होंने दो पॉइंट्स में लिखकर रख दिया और यहां पर आपके दो पॉइंट्स जो हैं आपका फिफ्थ रिपोर्ट के बारे में लिख दिए हैं। चले, उनके क्रिटिसिज्म में जो पॉइंट सबसे पूछे गए थे वो लिख दिए। तो आपको भी इसी तरह से यहां पर जवाब देना है। ये जो पैराग्राफ है, इनफैक्ट मैंने पहले भी बोला है, मैं फिर कह देता हूं कि जहां तक हो सके आपका जो पेपर आप शुरू कर रहे हैं तो सबसे पहले आपका सेक्शन सी में आप लोगों को जाना है और उसमें ये जो case based क्वेश्चन हैं या फिर जो पैराग्राफ्स हैं आप लोग सबसे पहले निपटाइए, सबसे पहले इनको खत्म करिए, क्योंकि इसमें ज्यादा कुछ सोचने के लिए है नहीं। यहाँ पर आपका जो भी पैराग्राफ है उसी के ऊपर मोर और लेस क्वेश्चंस आएंगे। तो तीन आपके चार चार नंबर के जो दो पैराग्राफ्स हैं, अगर आप इनको शुरुआती पंद्रह मिनट, मैक्स टू मैक्स बीस मिनट में अगर आप निपटा देते हो तो इसका फायदा यह होगा कि आपके आठ में से कम से कम छह, साढ़े छह, सात, साढ़े सात नंबर के आसपास जो है प्रिजर्व हो जाएंगे। बाकी क्वेश्चंस में आपको सोचना पड़ेगा लिखने के पहले, मगर यहां पर जो है आपको सोचने की जरूरत नहीं है, आप यहां पर डायरेक्ट जो है इनका जवाब दे सकते हैं जो पैराग्राफ वगैरह पढ़ के, तो यहां पर आपको आसानी से जो है नंबर मिल जाएंगे। चले अगला क्वेश्चन देखना है।
नेक्स्ट जो Question है वो है, उसका जो टाइटल है वो है बुकानन ऑन द संथल्स, यानी कि बुकानन जब आपका राजमहल हिल्स में गया था तो वहां पर उसने जो सारी परिस्थितियां देखी उसमें संथल्स के बारे में उसने अपने ऑब्जर्वेशंस में क्या लिखा है, वहां से ये पैराग्राफ या फिर वहां से ये केस बनाया गया। तो Buchanan wrote they are very clever in clearing new lands. ये लोग नई ज़मीनों को क्लियर करने में बड़े चतुर हैं, यानी कि जंगल काट के किसी ज़मीन को फ्री करना ताकि वहाँ पे खेती की जा सके, उसमें ये लोग बहुत क्लियर, बहुत चतुर हैं, बहुत दक्ष हैं। बट लीव मियनली, मगर ये लोग रहते बड़ी बुरी परिस्थितियों में हैं, बड़ी विषम परिस्थितियों में ये लोग रहते हैं। Their huts have no fence and the walls are made of small sticks placed upright. इनकी जो आ, आपकी हट्स वगैरह हैं, जो झोपड़ियां हैं, इनके चारों तरफ में कोई बाउंड्री या कोई फेंस नहीं लगी हुई, और जो ये हट्स की दीवारें हैं वो छोटी-छोटी लकड़ियों को इन्होंने एक साथ इकट्ठा करके लगाया है और उसके ऊपर इन्होंने मिट्टी जो है उसको प्लास्टर कर दिया है। There and the walls are made of small sticks placed upright close together and plastered with the clay. जो आपकी ज़मीन, आपकी जो ये वॉल्स हैं, इनके आ, इनको इसने हट्स की कैसे बनाया है, अलग-अलग आपने उसकी स्टिक्स लगा दी हैं और स्टिक्स वगैरह के ऊपर आपने क्ले का प्लास्टर कर दिया है। They are small and slovenly and too flat roofed, यानी कि यहाँ से क्या समझ में आता है, एक तो वो बहुत छोटी हैं और दूसरा वो कुछ इस तरीके के शेप की हैं, ऐसे यूं जाती हुई, मतलब जैसे जैसे आप ऊपर की तरफ जा रहे हो वैसे वैसे और छोटी होती जा रही हैं। थोड़ा यहाँ पे बना के बता देते हैं, इस तरह से टेपर होती हुई बनाई गई हैं। इस तरीके का शेप उनका आपको देखने को मिलता है और ऊपर की तरफ छत जो है वो बहुत ज़्यादा फ्लैट है। जनरली हट्स वगैरह की छत अपन इस तरीके से देखते हैं, तो बुकानन ये बोल रहा है कि इनकी छत इस तरीके से जो है फ्लैट रूफ्ड है, बहुत ज़्यादा इसमें आपको ये पॉइंटेडनेस देखने को नहीं मिलती है। चलें तो and very little arch, arch वही है ऊपर की तरफ में, वो पॉइंट पॉइंटेडनेस आपको देखने के लिए नहीं मिलती है। अब ये जो है बुकानन ने जो अपना एक पूरा अकाउंट लिखा था उसमें से कुछ लाइनें इन्होंने लेकर एक छोटा सा एक्सर्प्ट बनाया है, एक छोटा सा केस बनाया है। अब इसके ऊपर अपने को जवाब देना है। पहला question, examine the role of Buchanan as an agent of East India Company. मजे की बात यह है कि case based स्टडीज बोला गया, बट ये Question जो है इस पर्टिकुलर लाइंस को पढ़कर आंसर नहीं किया जा सकता। इसके लिए आपको चैप्टर का नॉलेज होना जरूरी है। और यहाँ पर अब बुकानन कौन था, बुकानन क्या कर रहा था, ये आपको पहले से पता होना जरूरी है। यहाँ पर नहीं बताया गया मगर फिर भी उसके ऊपर Question जो है बनाकर पूछा गया है। तो इससे इसका मतलब ये निकल कर आता है कि सीबीएसई एक्सपेक्ट कर रही है या फिर ये एक इंडिकेशन दे रही है कि अगर आप ये सोचकर आ रहे हो कि सारे Question पैराग्राफ पढ़ के बन जाएंगे तो वो भी सच नहीं है, आपको कुछ एफर्ट्स अपनी तरफ से मारना पड़ेंगे, भाई इसके बिना काम नहीं चलेगा। ठीक है जी। तो Buchanan as an agent of East India Company का जो रोल हमको बताना है तो पता रखना पड़ेगा हमको कि बुकानन ईस्ट इंडिया कंपनी का एक एम्प्लॉय था, बेसिकली एक डॉक्टर था, मगर इस, इसको जो है सर्वे वगैरह करने के लिए बोला गया आपके पूरे राजमहल हिल्स वगैरह का, ताकि इसके कमर्शियल एक्सप्लॉयटेशन के ऊपर ये रिपोर्ट बनाकर दे सके और उसके ऊपर ईस्ट इंडिया कंपनी फिर किस तरीके से एक्सप्लॉयटेशन वगैरह करना है उसके बारे में फिर अपना प्लानिंग वगैरह बना सके। तो इसके लिए जो है बुकानन को भेजा गया था। तो पहला जवाब जो है इस तरीके से अपना बनकर तैयार हो जाएगा। दूसरा, analyse the economic activities of Santhal. ये सवाल भी इसके बेसिस पर सॉल्व नहीं किया जा सकता, इसके लिए आपको संथल्स के बारे में पता होना जरूरी है। तो संथल क्या करते थे, सबसे पहला तो आपके फॉरेस्ट क्लियर करते थे और उनको कन्वर्ट करते थे आपका कल्टीवेशन के लिए जमीन वगैरह बनाने में। ये शिफ्टिंग कल्टीवेशन वगैरह करते नहीं थे, इंस्पाइट ऑफ द फैक्ट कि ये भी जो थे ट्राइबल्स थे, मगर ये शिफ्टिंग कल्टीवेशन नहीं करते थे, ये सेटल्ड कल्टीवेशन करते थे। इसके अलावा ये राइस और कॉटन उगाने लगे थे, मनी लेंडर्स और साहूकार वगैरह जो थे इनसे भी और जमींदारों के साथ में भी इनके कॉन्टैक्ट्स थे, टैक्स वगैरह पे करते थे और एक नॉर्मल लाइफ की तरफ में ये लोग आ गए थे। थर्ड क्वेश्चन है, how did Buchanan describe the living condition of Santhals. अब इसमें अपने को ये पूछा गया कि बुकानन ने आपका जो संथल्स थे उनकी लिविंग कंडीशन को कैसे डिस्क्राइब किया था। तो ये एकमात्र सवाल है जो आपको ये पर्टिकुलर पैराग्राफ पढ़कर बन जाएगा। यहाँ से आप शुरू कर सकते हैं कि इस बुकानन ने ये लिखा है कि संथल्स जो थे वो बहुत मियनली रहा करते थे, इनकी जो हट्स वगैरह थी इनके चारों तरफ में कोई फेंस नहीं था, वॉल्स वगैरह जो हैं वो छोटी छोटी लकड़ियों को इकट्ठा करके बनाई गई थी जिनको साथ में रखकर इनके ऊपर आपका मिट्टी का प्लास्टर कर दिया था। छोटी और स्लोवेनली फ्लैट रूफ्ड हुआ करती थी और इनमें आर्च वगैरह ज़्यादा नहीं हुआ करता था। यहाँ से लेके यहाँ तक अगर आप उतार देंगे तो ये आपका दो नंबर के हिसाब से क्वेश्चन बन जाएगा। तो ये पैराग्राफ हमको एक बात बता रहा है कि हमें पूरी तरीके से पैराग्राफ के भरोसे भी नहीं बैठना है, थोड़ा बहुत हमको आपको थोड़ा बहुत बेसिक अंदाज़ा जो है होना चाहिए आपके चैप्टर में क्या चल रहा है। इनफैक्ट यहाँ से एक बात और निकल कर आती है, जितना मैंने अभी तक ये सारी चीज़ों को देखा है, जनरली आपके case based क्वेश्चंस अगर बनाए जा रहे हैं तो हमारी एनसीईआरटीज़ में जो अलग से आपके ब्लॉक्स वगैरह बने रहते हैं उनमें जो पैराग्राफ या उनमें जो कंटेंट है उसमें से जो है इस तरीके के ये इस तरीके की ये क्वेश्चंस वगैरह बनाए जा रहे हैं। तो कम से कम अपने को ये करना है case based स्टडीज़ को ध्यान में रखते हुए कि अपने को वो ब्लॉक्स वगैरह एक बार पढ़ लेना है। आपके पास में बेसिक एक अंदाज़ा होना चाहिए कि उस ब्लॉक्स के आ, आ, को किस कंटेक्स्ट में लिखा गया, किस टॉपिक के साथ में लिखा गया, और उन टॉपिक्स पर अपने को एक नज़र मार लेनी चाहिए। उससे अपन अगर इस तरीके के out of the box questions भी आ जाएं जिनको अगर आप ब्लॉक पढ़ने के बाद भी अपन नहीं कर पा करने की स्थिति में है तो भी आप उनको अटेम्प्ट कर सकें। और फिर वही बात आ जाती है, कोशिश ये करनी है कि अपने को पॉइंट्स में लिखना है। चलें अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड। इसमें अब आपको बोला गया है study the image depicting scenes from Santhal rebellion carefully and answer the question following questions. अपने को अब इसमें ये जो संथल रेबेलियन है, संथल रेबेलियन का एक पर्टिकुलर सीन दिया गया। अब ये क्वेश्चन भी जो है एनसीईआरटी से उठाया गया है। यहाँ पर आपको संथल्स बताए गए हैं, सामने की तरफ में अंग्रेज खड़े हुए हैं, संथल्स जो हैं अपना तीर कमान से लड़ रहे हैं और सामने अंग्रेज जो है इनके ऊपर गोलियां चला रहे हैं। काफ़ी सारे संथल यहाँ पे मरे पड़े हुए हैं और बाकी जो है वो लड़ाई वगैरह कर रहे हैं इन लोगों अंग्रेज़ों के साथ में। बताने की ज़रूरत नहीं है कि तीर कमान और गोली की जंग में, बंदूक की जंग में कौन जीतेगा। संथल्स हार गए थे और ये रेबेलियन उसके बाद में क्रश कर दी गई थी। तो ये संथल्स की रेबेलियन की एक पर्टिकुलर तस्वीर आपको बताई गई है एनसीईआरटी से उठा के, इसको ऑब्जर्व करने के लिए बोला गया है। और अपने से ये बोला है कि इस पर्टिकुलर तस्वीर को देखते हुए अब आपको जो है कुछ क्वेश्चंस वगैरह को करना है। सबसे पहला सवाल कि संथल रेबेलियन किस साल में हुआ था, इसका जवाब क्या हो जाएगा, 1855-56 में संथल रेबेलियन आपका राजमहल हिल्स में दामिने कोह का जो इलाका था वहां पर आपको देखने को मिलता है। एक बात याद रखिएगा, अगर आप लोगों से सीक्वेंस में पूछा जाए कि पहले कौन सी रिवोल्ट हुई है, या फिर अगर इवेंट्स वगैरह को ध्यान अगर आपको दिए जाएं अलग अलग इवेंट्स और उसमें बोला जाए कि आप सीक्वेंस में जमाइए, तो ध्यान रखना है संथल की जो रेबेलियन है रेबेलियन है वो 1857 की रिवोल्ट के पहले हुई है। संथल की रेबेलियन 1855-56 के में खत्म हो गई थी। 1857 की जो रिवोल्ट है वो उसके एक साल बाद शुरू होती है और वो उसके 1858 तक जाते जाते जो है उसको पूरी तरह से क्रश किया जाता है। तो दिमाग में इस बात को उतार लें, संथल रेबेलियन सत्तावन की जो रिवोल्ट हुई है आपकी, जिसको फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस भी बोला जाता है, उसके पहले हुई है। तो पहला सवाल तो आसानी से हो जाएगा अगर आपने पढ़ रखा है 1855-56। अगला, what can be conferred about the nature of resistance employed by the Santhal. तो संथल ने किस तरीके का रेजिस्टेंस आपका दिया था? इसका जवाब यह है कि संथल्स ने जो आपका ट्रेडिशनल वेपन्स की मदद से जो है वॉर को लड़ा था और इसमें वो काफी बड़ी मात्रा में जो है मारे गए थे। अगर आपको ये सवाल, इसका जवाब नहीं पता कि ये वॉर को कैसे लड़ा था, तो भी इस तस्वीर को देखकर जो है आप जवाब दे सकते हैं। एक हाथ में आपको तलवार देखने को मिल रही है, बाकियों के हाथ में आपको तीर कमान देखने को मिल रहे हैं, ठीक है जी, और सामने वाले जो है वो गन लेके खड़े हुए हैं। तो आपसे पूछा गया है कि नेचर ऑफ रेजिस्टेंस एम्प्लॉयड, यानी कि लड़ाई कैसे लड़ी गई है, आपने प्रतिरोध कैसे किया है। तो आप क्या बोलेंगे, या तो आप ट्रेडिशनल वेपन्स लिख दीजिए, नहीं तो फिर आप बोल सकते हैं बो एंड एरो एंड आपका जो दूसरे वेपन्स वगैरह हैं, सोर्ड्स वगैरह, इनकी मदद से आपने रेजिस्टेंस देने की कोशिश करी है। थर्ड वाला question, what were the main reasons behind the Santhal revolt. तो संथल रिवोल्ट के जो मेन रीजंस थे, हम लोगों ने इसके पहले वाले जो सेशंस हुए हैं लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस में भी इसको डिस्कस किया था। सबसे पहले तो संथल्स जो थे उनको लग रहा था कि उनकी जो जमीन है उनके हाथ से जा रही है। दूसरा जो रीजन निकल कर आया था वो ये आया था निकल कर कि जो संथल्स थे ये लोग, इन लोगों के मन में एक फीलिंग आने लगी थी कि भाई ये जो मनी लेंडर्स हैं ये हमारे साथ में गलत कर रहे हैं। तीसरा इनका एक्सप्लॉइटेशन हो रहा था। चौथा इनको लग रहा था कि हमारे ऊपर जो टैक्सेस हैं वो बहुत ज़्यादा मात्रा में लगाए गए हैं। और पांचवा, ये लोग अब किसी के अंडर रह के काम करना भी नहीं चाहते। तो इन सारी चीज़ों के कारण संथल्स ने अल्टीमेटली रिवोल्ट कर दिया। और संथल्स की रिवोल्ट का लीडर कौन था? इसका जवाब है संथल की रिवोल्ट का लीडर सिद्धू मांझी को माना जाता है। कई एक जनरल कंसेंसस है कि संथल्स की रिवोल्ट में इस व्यक्ति ने जो है लीड संथल्स को किया था। चलें आगे बढ़। So with this we come to the end of the session. इस पर्टिकुलर सेशन में हम लोगों ने जो हमारा टर्म टू का सिलेबस है उसका जो सेकंड चैप्टर है या फिर जो सेकंड थीम है, theme number ten colonialism and countryside, इसके ऊपर case based questions किस तरीके से बन सकते हैं उसके बारे में बातचीत करी है। Case based questions किस तरीके से प्रिपेयर किए जा सकते हैं, किस तरह से जवाब देना है, किन बातों का ध्यान रखना है, किन बातों को हमें अवॉइड करना है, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली ये एक अंडरस्टैंडिंग कि case based questions में ज़रूरी नहीं है कि पैराग्राफ पढ़कर आपको सारे के सारे सवाल जस के तस मिल जाएं, या फिर ऐसा भी ज़रूरी नहीं है कि आपको पैराग्राफ ही मिले, आपको कोई तस्वीर दिखा के भी इवेंट्स वगैरह के बारे में पूछा जा सकता है, तो आपको अलग से भी थोड़ा बहुत नॉलेज होना चाहिए। खास तौर पे पैराग्राफ्स वगैरह या जो केस हैं ये बनाए कहाँ से जा रहे हैं, जो एनसीईआरटी में आपको किसी टॉपिक को समझाने के लिए अलग से जो ब्लॉक्स वगैरह दिए जाते हैं उसको जस्ट उठा के जस का तस कॉपी पेस्ट किया जा रहा है। तो कम से कम अपने को वो जो ब्लॉक्स वगैरह अपनी एनसीईआरटी में दिए गए हैं उसके साथ में जो आर्टिकल लिखा गया है, जो भी टॉपिक है जिसके सपोर्ट में वो छपा गया है, उन पर्टिकुलर टॉपिक्स को अपने को देखना है, ताकि अगर आउट ऑफ कंटेक्स्ट भी कोई सवाल वगैरह पूछा जाए जो पैराग्राफ के बाहर से है, जिसको आप पैराग्राफ पढ़कर जवाब नहीं दे सकते, तो भी आप कर सकें, तो भी आपसे वो करते बने। चलें तो इसी नोट पर हम लोग ख़त्म करते हैं। अब इसके बाद में इसके मैप बेस्ड क्वेश्चंस वगैरह आप जो हैं वो सब इकट्ठे ही करवाने हैं सारे चैप्टर्स के। जब ये रिवीजन सीरीज़ हो जाएगी तब उसके बाद में हम लोग मैप बेस्ड क्वेश्चन सबके इकट्ठे करेंगे। तो जो अपना नेक्स्ट सेशन रहने वाला है उस नेक्स्ट सेशन में हम लोग इसी के आगे जो आपका थर्ड यूनिट रहेगा उसके साथ में हम लोग अपनी डिस्कशन या अपनी बातचीत को बढ़ाएंगे। आज के लिए मगर ये सेशन यहीं पर समाप्त करते हैं। समाप्त करने के पहले आपको बताना चाहेंगे, आप लोग Magnet Brains की हमारी वेबसाइट पर विजिट करिए। यहाँ पर क्लास वन से लेकर class 12 तक सारा एजुकेशन, जैसे आपको मैंने शुरुआत में भी बोला था, exclusively free of cost available है। यहाँ पर किसी तरीके का कोई हिडन चार्ज आपको पे करने की ज़रूरत नहीं है और आप जितना चाहें उतना पढ़ सकते हैं, कोई इश्यूज़ यहाँ पे नहीं आएंगे। आपको आसानी से सारे के सारे वीडियोस ऑर्डर तरीके से अरेंज्ड हैं, वेबसाइट पे बढ़िया तरीके से देखने को मिल जाएंगे। और फिर वही बात है, जितना हो सके आप इस फ़ायदा उठाएं, जितना हो सके उतना ज़्यादा नॉलेज गेन करें और एग्जाम्स में आप लोग अपना बढ़िया परफॉर्म करें। तो इसी नोट पर I would be calling it the day and concluding the lecture. मिलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट लेक्चर में, नेक्स्ट सेशन में। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, पढ़ते रहिए, पॉजिटिव रहिए और खुश रहिए। Thank you, जय हिंद।